Internet एक ऐसा राब्ता है जो दुनिया भर के लाखों करोड़ों कंप्यूटर्स को आपस में जोड़े हुए है। ये टेलीफोन की तारों, सैटेलाइट्स और केबल्स के ज़रिए मुमकिन है। Internet के ज़रिए मालूमात दुनिया भर में भेजी जा सकती है। यूँ कहें कि Internet एक वसी लाइब्रेरी की तरह है जिसको कोई भी कहीं भी इस्तेमाल कर सकता है। Internet आपकी कई तरह से मदद कर सकता है। आप अपने प्यारों को पैगाम या तस्वीर भेज सकते हैं, आप उनसे बात भी कर सकते हैं, आप मौसीकी और वीडियो सुन और देख सकते हैं, ख़रीदो फ़रोख्त कर सकते हैं, यहाँ तक कि आप किसी को पैसे भी मुंतकिल कर सकते हैं। Internet नए हुनर सीखने में भी आपकी मदद कर सकता है, मसलन अपना कारोबार चलाना। अगर आप मोबाइल फ़ोन पर Internet इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको स्मार्टफ़ोन की ज़रूरत होगी, जो कि बिल्कुल एक छोटे से कंप्यूटर की तरह है। इसके अलावा आप एक फ़ीचर फ़ोन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फ़ीचर फ़ोन्स की खसूसियात स्मार्टफ़ोन से कम होती हैं, लेकिन इसके बावजूद आप इन पर मौसीकी सुन सकते हैं, तस्वीर खींच सकते हैं और गूगल क्रोम, ओपरा और फायरफॉक्स जैसे वेब ब्राउज़र के ज़रिए Internet इस्तेमाल कर सकते हैं। Mobile Internet के ज़रिए आप कई सर्विसेज का फ़ायदा उठा सकते हैं। आप व्हाट्सएप या फेसबुक के ज़रिए अपने घर वालों और दोस्तों के साथ या अपने कारोबार के सिलसिले में लोगों के साथ राब्ते में रह सकते हैं। आप यूट्यूब के ज़रिए म्यूज़िक वीडियोस और तालीमी वीडियोस भी देख सकते हैं। आप गूगल या विकीपीडिया के ज़रिए अपनी पसंद के किसी भी मजमून पर मालूमात हासिल कर सकते हैं। Internet को बेतहाशा मज़ेदार चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन याद रखें कि इसका इस्तेमाल कोई भी कर सकता है। इसको अपनी असल ज़िंदगी के किसी भी अवामी मकाम की तरह समझें, यानी लोगों से बात करने में एहतियात बरतें। यूँ आप Internet का इस्तेमाल महफूज तरीके से कर सकते हैं। अगर कोई अजनबी आपसे Internet पर बात करने की कोशिश करे या आपको तंग करे तो आप उनको इग्नोर या ब्लॉक कर सकते हैं, मसलन व्हाट्सएप पर। अपनी ज़ाती मालूमात को अपने तक महदूद रखें। अपना नाम, पता और दीगर मालूमात अजनबी लोगों को ना बताएं। अगर आप Internet पर कोई काबिल एतराज़ चीज़ देखें तो किसी जानने वाले को इससे आगाह करें। Internet पर बातचीत में शाइस्तगी और एहतराम का ख्याल रखें। अगर आप अपने फ़ोन पर Internet का इस्तेमाल करते हैं तो आपको अपने मोबाइल नेटवर्क से डेटा ख़रीदना होगा। Internet पर मुख्तलिफ़ सरगर्मियों में मुख्तलिफ़ मिकदार में डेटा इस्तेमाल होता है। टेक्स्ट मैसेज सबसे कम डेटा इस्तेमाल करते हैं, तस्वीर उससे ज़्यादा डेटा इस्तेमाल करती हैं, मौसीकी सुनने में उससे भी ज़्यादा डेटा लगता है और सबसे ज़्यादा डेटा वीडियोज़ देखने में इस्तेमाल होता है। Internet के ज़रिए पहले से कहीं ज़्यादा मालूमात अब हमारी पहुंच में है और इससे बातचीत भी आसान हो गई है। क्यों ना आज ही आप इसको इस्तेमाल करके देखें।